Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर आप CSC यूज़ करते हैं और उसमें आपको जो डिफरेंट प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, जैसे एक आधार कार्ड ऑथेंटिकेशन की प्रॉब्लम होती है और एक जो आप जब अपने आधार कार्ड को कॉन्फ़िगर करते हैं फर्स्ट टाइम जब आपको CSC में लॉगिन करते हैं, आपको पता है आपका जो फिंगरप्रिंट सबसे पहले स्कैन होता है उसमें आधार कार्ड की जो ऑथेंटिकेशन है वो भी फेल्ड आती है। तो ये जो दो प्रॉब्लम्स हैं इनका आप सोल्यूशन कैसे करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो उसके लिए मैं आपको यही प्रेफर करूंगा, अगर आप CSC यूज़ करते हैं तो उसके लिए जो आप क्रोम का वर्जन यूज़ करें, क्रोम 70 यूज़ करें। तो क्रोम 70 का जो सेटअप है आप कैसे डाउनलोड करेंगे, आपका जो सिस्टम है कितने बिट का है, कैसे चेक करेंगे, वो सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो उसके लिए सबसे पहले देख लीजिए आपका जो सिस्टम है उसका जो कितने बिट का है। उसके लिए आप क्या करेंगे, this PC के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो सिस्टम है 64 बिट का है। उसके बाद आप जाएंगे गूगल क्रोम में, यहाँ पर जो आप वेबसाइट यूज़ करेंगे डायरेक्टली फाइल, यहाँ पर आप यूज़ कर देंगे जिस वेबसाइट से हम यूज़ डाउनलोड करेंगे, file Puma. File Puma website पर सर्च करिए क्रोम, कितने बिट का हमें चाहिए, 32 बिट, और वर्जन कौन सा, 70, 32 बिट 70 मैंने फिल कर दिया, यहाँ पर ओके कर दिया। उसके बाद आप देख सकते हैं डाउनलोड गूगल क्रोम 32, यहाँ पर देखिए वर्जन आ रहा है, इसको क्लिक कर लीजिए। आफ्टर क्लिकिंग आपने क्या करना है, नीचे जाना है, इसको डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगा, नियर अबाउट I think 51 MB का ये सॉफ्टवेयर है। आप इसको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर इसकी जो है 51 MB का, इसको आप डाउनलोड कर लेना। फिलहाल मैं इसको डाउनलोड नहीं कर रहा। ये आप इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉलेशन के बाद आपको जो एक मेन चीज़ करनी है वो क्या है कि आपको इसकी अपडेट्स को डिसेबल करना है गूगल क्रोम की। कैसे करेंगे, तो आप क्या करेंगे, दिस पीसी में जाएंगे, अगर आप विंडोज़ 7 यूज़ कर रहे हैं माई कंप्यूटर में जाएंगे, लोकल डिस्क सी में जाएंगे, यहाँ पर आप जाएंगे प्रोग्राम फाइल्स में, यहाँ पर आप सर्च करेंगे क्रोम। अगर इसमें नहीं मिलता तो यहाँ सेकंड क्रोम प्रोग्राम फाइल्स है, इसमें जाइए, यहाँ पर आप सर्च करेंगे क्रोम। अगर इसमें नहीं मिलता तो आप जाएंगे यहाँ विंडोज़ में, दिस वन, यहाँ पर सर्च करेंगे क्रोम, दिस वन नहीं मिलता तो जी गूगल सर्च कर लेते हैं। अगर यहाँ से डायरेक्टली नहीं मिलता आपको तो आप क्या करेंगे, यहाँ देखिए सी ड्राइव को ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा क्रोम, लिखिए या दिस वन, और यहाँ से सर्च कर दीजिए। जब आप सर्च करेंगे यहाँ पर जितनी भी आपकी सी ड्राइव में क्रोम्स वाली फाइल्स हैं वो यहाँ पर सर्च होंगी। ऐसा है कि कई बार आपको प्रॉब्लम आती है सर्च करने में, तो मैं आपको यहाँ डिफरेंट वेज बता रहा हूँ। ये देखिए ये आपको क्रोम ब्राउज़र शो, शो कर रहा है यहाँ पर। तो ऐसे आप यहाँ सी ड्राइव में जहाँ भी देख लीजिएगा, मैं आपको एक बार शो कर देता हूँ।
तो मेरे पास ये विंडोज़ 10 ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसमें आपको डायरेक्टली फाइल नहीं मिलेगी। तो आप क्या करेंगे, अगर आप विंडोज़ 7 यूज़ कर रहे हैं, प्रोग्राम फाइल्स में जाएंगे, क्रोम ओपन करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए आ, जैसे आपने यहाँ पर चलिए ये क्रोम है, इसको आप जब ओपन करेंगे इसमें एक फ़ाइल होगी अपडेट की या गूगल अपडेट, उसको आप राइट क्लिक करके कर देंगे डिलीट। तो इससे आपका क्या हो जाएगा, जो गूगल क्रोम की अपडेट है वो नेक्स्ट टाइम आपका गूगल क्रोम अपडेट नहीं होगा। फर्स्ट प्रोसेस ये है। अदरवाइज सेकंड प्रोसेस क्या है, आप कीबोर्ड से विंडो और आर की प्रेस करेंगे, यहाँ पर फिल करेंगे एम एस कन्फिग, ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ सर्विसेज में जाएंगे। सर्विसेज में जाने के बाद आप यहाँ पर जी प्रेस करेंगे तो जी वाली जो भी सर्विसेज होंगी यहाँ पर आ जाएंगी। जैसे गूगल क्रोम, आप क्या करेंगे उसको यहाँ से क्लिक करके अप्लाई then okay कर देंगे। फिलहाल यहाँ पर मेरा नहीं है तो मैं इसको यहाँ से ऐसे रहने देता। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं मोजिला की सर्विसेज को मैंने डिसेबल किया, अपडेट्स को डिसेबल किया है। तो ऐसे आप उसको डिसेबल कर सकते हैं बाय यूजिंग दिस मेथड और ओके कर दीजिए। तो इसके बाद आप सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेंगे। तो बाय यूजिंग दिस मेथड आप क्या कर सकते हैं कि जब आप CSC यूज़ करते हैं उसमें जो आप एरर्स होते हैं आपके लाइक आधार कार्ड ऑथेंटिकेशन या बैड रिक्वेस्ट, एक बहुत ज़्यादा कॉमन एरर आजकल आ रहा है जो आप आयुष्मान के जो कार्ड्स वगैरह बना रहे हैं उसकी पेमेंट के बाद जो डाउनलोड होती है उसकी फ़ाइल, तो बाय यूजिंग दिस मेथड आप उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। मेरे पास CSC नहीं है लेकिन मैंने उसकी जो प्रॉब्लम सॉल्व की है, अगर होती तो मैं पूरा आपको लाइव करके बता देता। तो ये करके देखिए, अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो मैं आपको एक अल्टरनेटिव दे देता हूँ। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक मेरा व्हाट्सअप नंबर मिलेगा, वहाँ पर आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ले सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो मैंने आपको स्टार्टिंग में चीज़ कही थी, आप गूगल क्रोम का जो 70 वर्जन है वो इंस्टॉल करें। नेक्स्ट, अगर इससे भी आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती तो आप क्या करेंगे, जो आपका बायोमेट्रिक्स डिवाइस है, बेशक आप मंत्रा यूज़ करते हैं या मॉर्फो या अदर कोई बायोमेट्रिक्स है, उसके आप ड्राइवर्स को अनइंस्टॉल अनइंस्टॉल करके दोबारा इंस्टॉल करेंगे, जो उसकी सर्विसेज और उसके जो ड्राइवर्स हैं उसके बाद सिस्टम को रिबूट करेंगे, देन प्रोसेस करेंगे, आपका जो सोल्यूशन है वो हो जाएगा। फिर भी नहीं होता, मैंने आपको एक अल्टरनेटिव बता दिया, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी जो भी फर्दर प्रोसेस है वो मैं आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये प्रोसेस करके देखिए, और कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे वहाँ पूछ सकते हैं। और ज़रूर हमारे टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो करिए, सो that जो भी ऐसी इन फ्यूचर अपडेट्स आएंगे उनका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। So thank you friends for watching this video and for your valuable time.